माननिय सदस्यगान संसोत के इस समावेद सत्र को संभोधित कात्ते हुए मुझे हार्थिक प्रसंटा को ले पूछी मेहने पहले देश ने अपनी आजादी के पचछतर बर्सों पुरी करके आजादी के अम्रुद काल में प्रभेश किया है आजादी के इस अम्रुद काल में हजारों बर्सों के गोर्भ साली अतित का गोर्भ जुड़ा है भारत के सतंत्रता संग्राम की प्रणाय जुड़ी है और भारत के स्वर्निम भविश्यों के संकल्ब जुड़ी है अम्रुतकाल के ए 25 बर्ष का कालखंड सतंत्रता की स्वर्णिम सातव सताब्दिका और विक्षित भारत के निर्मान का कालखंड है ए 25 बर्ष हम सब के लिए और देश के प्रत्यक नागरिक के लिए करतव्यों की पराकास्टा करके दिखाने के ए हमारे समने युग निर्मान का अबर्षर है और हमें इस अफसर के लिए सत्प्रतिस्वत सामध के साथ हार्क्यों कार्य करना है हमें 2047 तक एसे राष्टर का निर्मान करना है जो अतित के गोर्व से जुड़ा हो और जिसमें आधनिकता का हार स्वर्णिम अध्धाय हो हमें एशा भारत बनाना है जो आत्मनिर्भोर हो और जो आपने मानुव्य दाइत्तों का पूरा करने के लिए भी समर्थ हो एशा भारत हो जिसमें गरीबी ना हूँ जिसका मध्वम बर्ग भी बोईभव से युक्त हो एशा भारत हो जिसकी जुवा शक्ति ओर नारिशकति समाज जो राष्ट्रो को दिशा देने के लिए सोब से आगे घड़े खड़े हो जिसके जुबा समय से दो कोदम आगे चलते हो एशा भारत जिसकी विविदता और अधिक उज्जल हो जिसकी एकता और अधिक अटल हो दो हजा संचालिस में देश जो इस सच्चाई को जिवन्त करेगा तो निश्चित रूप से उस भव्य निर्मान की निव का अबलकन और आकलन भी करेगा तो आजादी के अमुरुत काल की इस प्रथम बेला को एक अलग आस्ता के साथ देखा जाएगा इसलिए आज अमुरुत काल का ये समय एक आलकन बहुत महत्तपुन हो गया है माननियों सद McNichagal मेरी सरकार को देश के लोगों ने जो पहली बार से बाका अबस्तर दीया तो शब का साथ शब का विकास के मंत्र से हमने शुरुआत की थी समय के साथ इसमें सब का विकास, सब का विश्वास और सब का प्रयास भी जूड़ा गया एही मंत्र आज विख्षित भारत के निर्माण की प्रेणा बन शुका है विकास के ये कत्तव्य पत्फर चलते हुए मेरी सरकार को कुछी मेहने में नो बर्ष पूरी हो जाएगी मेरी स्वरकार के लोगभख नो बर्सों में भारत के लोगों ने उनेक सक्रात्मक परिवर्तन पहली बार देखे हैं सोबसे बड़ा परिवर्तन एग गवा है कि आजहार भारतिय का आत्म विश्वास सीर्षे पर है और दुनिया का भारत को देखने का नजरिया बदला है। जो भारत को भी अपनी अधिकांग्स समस्षाओं के समाधान के लिए दुसरों पर निर्भर था, ओही आज दुनिया की समस्षाओं के समाधान का माध्धम बन रहा है। जीन मूल सुविधाओं के लिए देश की एक बड़ी आबादी ने दोसों को तक इंतजार किया, वे इन वर्सों में उसे मिली है। जीस आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर की हम कभी कामना करते थे, वो इन वर्सों में देश में बनना सुरू हुआ है। आज भारत में एशा डिजिटल नेटवार तियार हुआ है, जिससे विक्षित दिशा में देशों में प्रेवना ले रही है। बड़े बड़े घटेलों, सरकरी जो जनाओं में भस्टाचर की जीन समस्चाओं से देश मुक्ती चाहता था। ओ मुक्ती आप देश को मिल रही है। पलिशी पारलिसिस के चच्चा से बाहर आकार आज देश की पहंचान तेज बिकास और दूरगामी दृष्की सिक के लिए फैसलों के लिए भी जाने जाते हैं। इसलिए हम दुनिया के दोस्मे नंबर की अर्थ व्यवस्चाच से पांचमे नंबर पर स्पांच के लिए अर निभे जो आने बाले पच्चिस साल में विक्षित भारोके निर्मान के आद्गात्म विश्वास को बलन्त करेगी। मानोनिय सद्दश्योगन भोगवान वसव्यश्वन ने कहा था कायो को भे कैलास अर्थात कर्मों ही पुजा है कर्मों में ही सिर्थ। उनके दिखाई मार्गों पर चलते हुए मेरी सरका राष्ट निर्मार के कत्तव्यक को पुरा करने में तत्पत्ता से जूती है। आज भारत में एक स्थीर, निडर, निर्नायक और बड़े सपनों के लिए काम कान्नेवाले सरकार है। आज भारत में इमांदार का सन्मान कान्नेवाले सरकार है। आज भारत में गरिबी को 27 समाधान और उनके 27 सवसक्ति करण के लिए काम कान्नेवाले सरकार है। आज भारत में अभूत्पुर्व स्पीर्ड और स्केल पर काम कान्नेवाली सरकार है। आज भारत में इनोभेशन और टेकनोलोजी के माध्दम से जनकल्लान को सर्बो परी रखनेवाली सरकार है। आज भारत में मोहिलाओं के सामने से हार बाधा को दूर करनेवाली सरकार है। आज भारत में प्रगति के साथ ही प्रकुति का भी संगरखन करनेवाली सरकार है। आज भारत में बिरास्वत के सोरक्षण के साथ ही आधुनिक्ता को बढ़ावा देनेवाली सरकार है। आज भारत में अपनी बैसिक भुमिका को लेकर आत्म विश्वास से आगे बढ़नेवाली सरकार है। मानन्य सदस्योगन में आज इस स्ट्र के मार्दम से देश भास्यों का अभार व्यक्त काती हूं कि उन्होंने लागादार दो बार एक स्टीर सरकार को चुना है। मेरी सरकार ने देशित को सदेव स्वर्व परी राखा। निती रोन निती में स्वर्म परिवर्तन की इच्छा सक्ती दिखाई। साजित कार स्ट्राइक से लेकार आतंबात कोर कठर प्रहार तोक। एलोसीर से लेकार एलेसी तोक। हार दूस्षा होसके कडे जबाब तोक। आर्टिकाल 370 को भटाने से लेकार तीन तलक्त मेरी सरकार की पहचान एक निन्नायक सरकार की रहें। स्थीर और निन्नायक सरकार होने का लाब हमें एक सो साल की सबसे बड़ी आपदा और उसके बाद वनी परिष्टितियों से निपर्ने में मिल रहा है। दुनिया में जहां भी राजनीतिक अस्तिरिता है और देश आज भी सोन संकोट से घेरे हैं। लेकिन मेरे सरकार ने राष्टर हित में जो भी निन्नल किये उससे सार भारत का बाकी दुनिया से बहुत बेहतर स्कितिति में।